आरजेडी सुप्रीमो lalu prasad yadav, उनके परिवार और साथ ही साथ उनकी पार्टी के नेता, कार्यकर्ता और चाहने वालों की दिल की धड़कनें आज बढ़ी हुई हैं, क्योंकि अब से थोड़ी देर बाद राजद सुप्रीमो को कोर्ट सजा सुनाएगी। जी हां, chara ghotala मामले से जुड़े डोरंडा ट्रेजरी से अवैध निकासी के मामले में lalu yadav को 15 फरवरी के दिन दोषी करार दिया गया था। lalu yadav के साथ साथ इस केस में जो दूसरे आरोपी थे उन तमाम आरोपियों को कोर्ट ने दोषी करारा करारा और उसके बाद lalu yadav समेत कुल 41 दोषियों की सजा पर आज कोर्ट को सुनवाई करनी है, मतलब कोर्ट को सजा सुनानी है। lalu yadav को इस केस में कितनी सजा होने जा रही है इसका अनुमान लगाया जा रहा है, लेकिन एक बात तय है कि lalu yadav को कोर्ट जब सजा सुनाएगी तो वो सजा 3 साल से ज़्यादा अवधि की होगी। मतलब ये कि 15 फरवरी को जब कोर्ट ने lalu yadav समेत दूसरे आरोपियों को दोषी करार दिया, उस दिन जिनके सजा की अवधि 3 साल या उससे कम थी उनको उसी दिन सजा सुना दी गई, सजा का ऐलान कर दिया गया। लेकिन lalu yadav समेत अन्य दूसरे आरोपियों को सजा नहीं सुनाई गई। उसके लिए आज की तारीख यानी 21 फरवरी की तारीख तय की गई। मतलब साफ है कि आरजेडी सुप्रीमो lalu prasad yadav जो हैं वो आ, उनकी सजा जो है वो 3 साल से ज़्यादा की होगी। पहले भी lalu yadav को जो दूसरे मामले रहे हैं चारा घोटाले के, उसमें ज़्यादा सुना सज़ा सुनाई गई है, 3 साल से ज़्यादा की सज़ा उनको हुई है। हालांकि उन मामलों में lalu yadav फिलहाल बेल पर हैं, क्योंकि उन्होंने जो सज़ा सुनाई गई थी कोर्ट की तरफ से उसकी आधी अवधि को जेल के अंदर काटा है सज़ा याफ्ता के तौर पे, और कुछ मेडिकल ग्राउंड भी था जिसको लेकर के उनको जमानत दी गई थी। लेकिन 12 बजे आज जब कोर्ट सज़ा सुनाना शुरू करेगा, जब उस पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सुनवाई शुरू होगी, तो lalu yadav एक तरफ रिम्स में बैठ करके उसका इंतजार करेंगे, दूसरी तरफ तमाम लोगों की नज़रें टिकी होंगी कि आखिर लालू को कितनी सज़ा सुनाई जाती है। जो आ, कानूनी जानकार हैं उनका ये मानना है कि lalu yadav को आ, अगर 5 साल तक की सज़ा सुनाई जाती है तो ऐसी स्थिति में हो सकता है कि उनको जमानत भी मिल जाए। आ, मतलब lalu yadav के वकील अगर इसके बाद अगर उनको 5 साल की सज़ा सुनाई गई, 5 साल तक की, तो lalu yadav के वकील जो हैं वो जमानत के लिए याचिका दायर करेंगे और कोर्ट जो कानूनी पहलू है उसके मुताबिक उनको सज़ा दे सकता है। लेकिन यही सज़ा अगर 6 साल या उससे ज़्यादा की होती है तो lalu yadav को उन परिस्थितियों में कम से कम 6 महीने तक जेल के अंदर रहना होगा।
इसके अपने अपने तर्क हैं, संवैधानिक तर्क हैं। जो कानूनी विशेषज्ञ हैं, जानकार हैं, उनका अपना अपना मत है। उनका कहना है कि इस अगर छः साल या उससे ज़्यादा की सज़ा lalu yadav को सुनाई जाती है तो उस स्थिति में lalu yadav को कम से कम छः महीने जेल में रहना होगा और छः महीने के बाद वो कोर्ट के सामने ये दरख्वास्त कर सकते हैं, याचिका दायर कर सकते हैं जमानत की, कानूनी पहलू को ध्यान में रखते हुए जमानत के लिए। लेकिन अगर पाँच साल तक की सजा मिलती है तो lalu yadav के वकील इस तैयारी में बैठे हैं कि तुरंत जमानत की अर्जी जो है वो कोर्ट में दाखिल की जाए। अब सवाल ये पैदा होता है कि lalu yadav को कोर्ट कैसा फैसला में कैसी सजा सुनाती है, ये कोर्ट के ऊपर निर्भर करता है। जो रांची स्थित सीबीआई की विशेष अदालत है उसके जज हैं एस के शशि और उनको ही फैसला सुनाना है। पंद्रह फरवरी को lalu yadav को जब फैसला दोषी करार दिया गया और उस दिन सजा नहीं सुनाई गई तो ना केवल आरजेडी सुप्रीमो बल्कि उनके परिवार के लोगों को, उनके करीबियों को थोड़ी निराशा हुई थी, थोड़ी या यूं कहें कि ज़्यादा निराशा हुई थी, क्योंकि उनको अगर उस दिन सज़ा सुना दी गई होती तो मतलब ये मान लीजिए कि तीन साल से कम की अवधि होती और तीन साल से कम की अवधि में lalu yadav को जमानत मिल गई होती। lalu yadav को कई तरह की मेडिकल परेशानियां भी हैं, उनकी तबीयत खराब है, blood sugar, kidney, blood pressure और तमाम तरह की कॉम्प्लिकेशन से वो जूझ रहे हैं। तो एक तरफ उस मोर्चे पे डॉक्टर उनकी निगरानी कर रहे हैं, पेइंग वार्ड में वो एडमिट हैं और तकरीबन ग्यारह बजे lalu yadav के पास जो कंप्यूटर ऑपरेटर एक लैपटॉप के साथ पहुंच जाएगा, जो जेल प्रशासन मतलब जो होटवार जेल है रांची का, उस उसके प्रशासन की तरफ से ये इंतजाम किया जाएगा कि वो लैपटॉप के जरिए पेइंग वार्ड में ही lalu yadav को कनेक्ट कर दे और वहीं से lalu yadav अपने खिलाफ सजा को सुन पाएं या कोर्ट या जज जो सजा सुनाते वक्त बात कहेंगे उन बातों को देख पाएं, उन बातों को सुन पाएं। क्योंकि देखिए सुनवाई, दलील, वो सारी चीज़ें खत्म हो चुकी थी और lalu yadav को इस मामले में दोषी करार दिया गया। लेकिन वकीलों की टीम जो है lalu yadav की, वो तैयार बैठी है कि जैसे ही सजा सुनाई जाएगी वैसे ही lalu yadav की जमानत को लेकर के आगे कौन सा बेहतर कदम होगा उसको आगे उठाया जाए। फिलहाल सबको इंतजार है कि कोर्ट क्या फैसला सजा सुनाता है और सजा की अवधि जब सामने आएगी तो उसके बाद वकील ही ये रिएक्शन देंगे कि lalu yadav की जमानत को लेकर के उनकी अगली रणनीति क्या है। तमाम खबरें, तमाम अपडेट आपके लिए इसी तरह हम First Bihar पे लाएंगे। lalu yadav से जुड़ी खबर के पल पल की जानकारी आपके साथ साझा करेंगे। बने रहिएगा First Bihar Jharkhand के साथ। नमस्कार।